हेले वीडियो फैमली कैसे हैं आप सब लोग एन थाइंस फॉर वाचिंग मैं चैनल दोस्तों फिनांशल रेशो एनालेसिस के सीरीज में एक और वीडियो लेके आया हूँ और एक और रेशियो के बारे मैं आप से डिसकस करूँगा और वो है रिटेंशन रेशियो तो चलिए चैनल के बाद उसमें से जितना कमाते हैं उसके बाद अलग अलग शियरोंड एन्वेश्ट को भी देना पढ़ताएं पैसा तो दिविडेंट कंपनी दे रहा है या नहीं दे रहा हो उसके बाद जो भी पैसा बच रहा है उसमें से जो भी पोर्शन वो als फिर से calculate करेंगे अब देखेंगे retention rate का formula है retained earning divided by net income इसका सीधा सा मतलब यह है कि company अपने कमाए हुए मुनाफे में से कितना हिस्सा फिर से reinvest कर रहा है business में business को grow करने के लिए उसके operations को grow करने के लिए generally अगर यह higher होता है जितना जादा होता है उतना अच्छा है क्योंकि बाहर के sources से उनको पैसा लेने की जरूरत नहीं वो अपने market वे अपना reach बढ़ा सकते हैं अपना वर्चस वे बढ़ा सकते हैं competition जो है अपना बढ़ा सकते हैं तो बहुत सारे इसका dynamics है जो आपके retention ratios के through यह पता किया जा सकता है कि अपने operations को और strengthen करने के लिए जो company है वो कितना मुनाफ़े से reinvest कर रही है जैसे बहुत सारे company क्या होता है नए नए company होता है वो dividend नहीं देते हैं उसका एक reason यह भी होता है क्योंकि उनको grow करना रहता है और उनको पैसा चाहिए तो वह जो मुनाफ़ा कमाते हैं उसमें से maximum हिस्सा जो होता है उपने business में reinvest कर देता है तो वह जो आपको number दिखेगा वह आपको retained earnings के form में दिखेगा और इसको जब हम divided by net income करके यह percentage पता करते हैं कि retained earnings जो retention rate है वो कितना जादा है तो जितना जादा होगा उतना ही अच्छा है यह तो एक point हो गया लेकिन इतना भी जादा हो कि यहां पर आपका retained earning तो बढ़ड़ा है लेकिन उसके साथ साथ हमें अलग चीजें भी देखनी पड़ेगी कि यह ना हो कि retained earnings बढ़ड़ा है लेकिन साल साल हमारा जो net income में वही घटते चले जा रहा है तो उससे होगा यह कि retention rate आपका और बड़ा दीखेगा लेकिन क्या उसका मतलब यह है कि company तब अच्छा कमारी है यह भी डाइनमिक्स है जिसको हमें देखने की जरूरत है company पैसा तो लगा रही है लेकिन क्या management की strategy सही है क्या उन invest कर रहा है अपना business size बढ़ा रहा है operations को strengthen कर रहा है लेकिन क्या वो चीज जो कर रहा है management जो तरीका उसका result मिल रहा है कि नहीं क्योंकि at the end of the day अगर मैं investor मुझे पैसा लगाना है तो मैं company का earnings देखूंगा उसका growth देखूंगा अगर वही नहीं आ रहा है चाहे मैं कितना पै देखते हैं इसको calculate कैसे करता है यहां पे दोस्तों आपके समने balance sheet है और आपके left hand side पे profit and loss statement है तो यहां पे आप देख लेंगे कि यहां पे आपको दिख जाएगा balance sheet में stockholder security का एक part होता है retained earnings यहां पे आपको retained earnings दिख जाएगा और यह आपका net income है तो retained earnings divided by net income तो इससे हम य retention rate है वो कितना है जादा है कम है कितना है वो हम देख सकते हैं तो जितना जादा होगा उतना अच्छा होगा लेकिन इसके अलग-अलग dynamics है जिसको भी हमें ध्यान रखना है तो दोस्तों इसी information और इसी वीडियो update के साथ मैं यह वीडियो खतम करना चाहता हूं अगर यह वी आपके कोई thoughts है वो भी मुझे बताइए जरूर बताइए ताकि मैं उसके ओपर भी कुछ काम से कर सकूँ और लास्ली टेक केर अफियर फैमिल और फ्रेंड्स थैंक यू